कहा नज़र है आपकी, कौन से स्टॉक्स आपको लग रहा है, इस समय खरीद लेने चाहिए, मार्केट पर व्यू भी दीज़े तीन काउंटर्स है जहां पर आपका जहान रहना चाहिए पहला रहेगा भी गाड़ जो की ultimate breakout दिया है, बहुत ही strong breakout है और ऐसे breakout पे जनरली बहुत बड़ी आपको rally देखने हो मिलती है पिछले करीबन एक देड़ महिने का consultation triangular pattern का breakout है और जिस तरीके का breakout है मेरा मानना है कि बहुत बड़े target देखने हो मिल जाने चाहिए मैं futures की rate की बात कर रहा हूँ, मेरा पहला target रहेगा करीबन 235 का और इस trade के लिए मेरा stop loss बहुत नजदी है 226 का 227.50 पे trade कर रहे हैं, देड़ रुपे की रिस्क है और काफी बड़ी upside आपको देखने हो मिल जाने चाहिए इसका दूसरा कारण यह है कि अभी एक गंटा हो गया है और अगर हम पिछले तीन मेने का early volume देखते है ते इतना बड़ा volume कभी देखा नहीं है तो under current बहुत strong होने के current मेरा मानना है कि 235 easily targets achieve हो सकते है उसके ऊपर के targets भी देखने को मिल जाने चाहिए दूसरा मेरा counter रहेगा बालकृष्ण इंडस्ट्रीज टायर स्टॉक्स में अच्छी कर्शी हरकत देखने को मिल रही है और मेरा मानना है कि बालकृष्ण इंडस्ट्रीज में भी आपको काफी अच्छी upside देखने को मिल जाने चाहिए 950 मेरा stop loss रहेगा 970-975 आपको टागेट देखने को मिल जाने चाहिए और तीसरा counter है ICICI-ACI Pro जहां पर मेरा मानना है कि आपका देहन होना चाहिए इधर से काफी अच्छी upside देखने को मिलेगी चार दिनके consideration के ऊपर negotiate कर रहा है मैं preempt कर रहा हूँ यह move पर इसको buy करके चलना चाहिए 364 का stop loss रहेगा 367.50 पर trade कर रहा है target के लिए 374 के levels आपको देखने को मिल जाने चाहिए आज चलिए जादव साहब ने तीन stocks suggest किये तीनों buys हैं वी गार्ड जिसमें वॉल्यूम ब्रेक आउट बाला कृष्णा इंडस्ट्री इस टायर मेकर और आईसी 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 आई प्रू लगपक 314 रुपे का target आपके लिए प्रश्ण जादव साहब उजीवन अगर आप देख पाएं तो काफी जबरदस्ट open interest का इसमें इजाफा हुआ है पिछले हफ़ते और stock इस वक्त तीन सो पचास रुपे के आसपास है चार दिन की rally के बाद कुछ राय इस पे आपकी उजीवन considerate कर रहा है और काफी under current strong है शेल जी मेरा मानना है कि आपको 343 का stop loss लगा के hold करना चाहिए बाय करके चलना चाहिए और एक बार 355 के levels निकल जाए तो aggressively बाय कर निकलना चाहिए मेरा मानना है कि यह काफी अच्छा chart pattern है financial stocks काफी अच्छे देखने को मिल रहे है और मेरा target 369 कराएगा अगले दो trading sessions के अंदर सब यह प्रशन आपके लिए TCS और Infosys दोनों के नतीजे आ गए TCS ने बढ़ा अच्छा प्रदशन किया Infosys शायद उतना अच्छा नहीं कर पाया लेकिन अब जो focus है वो HCL Tech और Wipro Sys में है माफ कीजे Wipro में है इन दोनों में से आपको कौन से शेस पसंद है HCL Tech मेरा मानना है कि अंडर करन बहुत स्रौंग है और इधर बाय करने की immediate साला होगी क्योंकि एक support पे देखने में मिल रहा है इसने breakout दिया था करीबन 1080 के करीब 28 March को और उसके बाद जो अपमुवाई उसी लेवल पे टेस्ट हुआ और 1080 वायलेट नहीं हो रहा है closing basis पे तो मेरा मनना है 1070 के 10 रुपए की risk लेनी चाहिए support के नीचे आपका 1070 पे stop loss होना चाहिए और बाय करके चलना चाहिए अभी 50% बाय करें 50% remaining 50% 1130 के उपर भाय करनी की सला होगी उसके बाद एक नए दायरे में चलता नजर आएगा और open blues का territory में भी चला जाएगा तो इधर से बहुत बड़ी move देखने हो मिलेगी अगर हम long term chat pattern देखते हैं तो multiple tops का breakout भी देखने हो मिल रहा है और उसका target बहुत बड़ा होता है तो इधर से 25-30% के rally आप देख सकेंगे अगले 6-8 मेने में इतना अच्छा pattern है तो मेरा माझना है कि विपरो और HCL Tech के दोनों के compare करते हैं तो HCL Tech मुझे ज़्यादा अच्छा देखने हो मिल रहा है इस pocket में आपको सबसे बढ़िया stock कौन सा लगता है अभी आज के लिए अगर trade करना है तो विदानता मुझे लगता है कि अच्छा move देना चाहिए एक अच्छे gap से, runaway gap से खुला है अंडर current strong देखने हो मिल रहा है तो 185 का stop loss रहेगा दो रुपए current market price से नीचे और आपको 191 के targets कल तक देखने हो मिल जाने चाहिए किरन जी अब तक हमने सुभा से सबसे aggressive targets 30,000 दोसों की बात करी है बैंक निफ्टी पर आपका क्या view बन रहा है जिससे आप से भाग रहा है आज का दिन बैंक निफ्टी के लिए कैसा रहने वाला है बैंक निफ्टी में momentum strong ही देखने में मिल जाना चाहिए और जिस तरीके के pattern है 30,200 ही important barrier है उसके उपर फिर नए दायरे खुलते नजर आ जाने चाहिए पर अगर 30,200 के ऊपर हम consistently रहते है तो मेरा मानने है कि जो recent tops थे 30,600 के आपको टेस्ट होते नजर आ जाने चाहिए तो उदर से भी 400 पॉइंट की rally आपको देखनी को मिल जाने चाहिए पर बहुत important है 30,200 क्रॉस करना ये आपके टार्गेट क्या है Hexaware के लिए ये पहले टागेट रहेंगे इदर एक बार review ले लेना चाहिए और जिनके पास long question से 341 का stop loss अभी रखे तो आपका भी favorite stock रहा है आएगा चार डिजिट में आजाना चाहिए हमाजी पर इदर एक मेरा एक छोटा सा caveat है कि 945 ये एक लक्षमन रेका जैसा एक लेवल है जहां पर आप हर निवेशेक ने एक ध्यान रखना चाहिए इसकी नीचे की closing इस stock को बहुत खराब कर देगी तो 945 अपर stop loss रहना चाहिए अगर आपका delivery position है positional है या intraday move है ये आपको ध्यान में ही रखना है और अभी buy कर सकते है बिलकुल इस level के जब तक ऊपर है तब तक कोई दिक्कत नहीं है next resistance है वो है 995 मेरा मानना है कि 995 के ऊपर अगर जाने के बाद aggressively buy करके चलना सही है फिर आपके targets करीबन 1140-1180 के levels देखने हो मिल जाने चाहिए ये सब positional views की बात कर रहा हूँ पर aggressive 995 के ऊ परियोगा